दोस्तों हाजरा एक होर वीडियो रिपोर्ट लाएके ते आज दी वीडियो रिपोर्ट इस वक्त दी सब्टों वड़ी खबर उत्ते रिपुदमन सिंग मलिकनू कैनेडा दे सरी दे विच गोलियां मारतियां गईया ने अपने वेरहाउस दे बाहर रिपुदमन सिंग मलिकनू एक अंजान शक्स ने जिसने अपना मूँ कबर किता होया सी ओस्वल नो गोलियां नाल छलनी कारतिता गया मल्टिपल शॉट्स जड़े दसे जारे ने रिपुदमन मलिकनू अपनी टेसला गड़ी जिस विच की ओ अपने वेरहाउस दे पहुंच दे ने उसे वक्त गोलियां मारियां जान दियाने ते कैनेडा दी एतिहास दे विच होन वालियां वड़ियां टार्गेटेड किलिंग्स दे विच्चो एस नू एक मन्या जा रहा है रॉयल केनेडियन मांट पुलिस अतेवना दा इंटिग्रेटिड होमिसाइड यूनिट है ओ इस दी परताल कारता पे है ते समझा ए जान दा है कि जिस गली दे विच रिपुदमन सिंग मलिक नू गोलियां मारियां गईयां उस दे नाल ही कुछ दूरी हुते दूसरी गली दे विच हमलावर दी कार नू अगलाती गई साड़ता गया एक मोडस अपरेंडाई है जिस तहत की कैनेडा दे विच होन वाले जड़े जर्म ने क्राइम ने उना क्राइम्स नू कमिट करन तो बाद हमलावर या इस तरीके दे क्रिमिनल्स अपनी गड़ियां नू साड़ दंदे ने पहला भी कुछ वजे वाद आता रहिया ने जिस विच की अपरादा तो बाद अपनी गड़ियां दी अगजनी कीती गई है तो उसे मोडस उपरेंडा ही देता है तो एक आरा किता गया है लेकिन एक बहुत बढ़ी कटना है जिसने की सिर्फ कैनेडा नू ही नहीं बलकि पारत दे विच भी बहुत बढ़ा असर पाना है एथे तो नूँ एदास दिये की रिपु दमन मलक आखर दे विच सी कौन बहुत से लोका नू रिपु दमन मलक दे बारे पता नहीं है आज दी तरीक दे विच रिपू दमन मलिक एक बहुत ही तनाड इंडस्ट्रिलिस्ट बिजनस पर्सन दे विच्चों एक मनने जान दे सन बत और एक ट्रस्ट सतनाम ट्रस्ट दे ना दे उत्ते उना दे कई चैरिटेबल ओगनाजेशन चाल दे सन कई खालसा स्कूल उना बुलनों चलाए जान दे सन ते एक खालसा क्रेडिट यूनियन चलाए जान दे सी एक गावेंट दी इंपोर्ट एक्सपोर्ट फर्म दे विओ मालक सन ते एदस्या जान दा कि उना दी जड़ी क्रेडिट यूनियन सी 110 मिलियन डॉलर दा उस दा टोटल जड़ा फैला सी जिस दा मतलब एह है कि रिपुदवन मलिक एक बहुत ही रिसोर्स फूल ते तनाड केनेडियन सन लेकिन रिपुदवन मलिक दी असल पचान है साल उन्निसो पचासी 23 जुन उन्निसो पचासी नू जड़ा एक कनिश्क विमान हाथसा होया सी एर इंडिया दी फ्लाइट 182 जो की हवा दे विच दुरगटना गरस्त हुन दी है उस दे विच एक टाइम बॉंब उस दा तमाका हुन दा है ते 399 जड़े सवार हुन देने मुसाफर हुन देने उना दी आरलेंड दे समुद्र दे उत्ते मौत हो जान दी है कनिश्क दा हाथसा एक मिड एर एक्स्पोजन सी ते एक देशतगर्दी दी वारदात सी जो कि 9-11 तो पहला दुनिया दे एविएशन दे इतिहास दी सब तो वड़ी अत्वादी वारदात सी जिसने की सवा तेनसोर आसपास जानना ले ली हैं जिस विचो सवा सोतो वद बच्चे ते नावालग लोक्सन यानि की एडॉलिस्टे चिल्डरन छोटे बच्चे इस हाथसे दे 37 साल वीत जानतो बाद भी पीटना दे परिवारा दा गुसा दे मला ले ही रहा की कैनेडियन सिस्टम दे कैनेडियन इस्टैबलिश्मेंट कैनेडियन मुल्क उना नो ओ इंसाफ नहीं दोआ पाया ते इस दैशतगर्दी दी वारदात दे दोश्या नो सजावान नहीं मिल सकियां ते इस दैशतगर्दी दे वारदात ता जड़ा दोशी सी उना विचो एक मेन ऐलिमेंट सी रिक पुदमन सिंग मलिक खुद बबरखालसा वल्नो ए वारदात कराई दसी जारी सी चो कि अलाग अलाग एड़ियन इंवस्टीगेशन होई हैं जिस दे विच ज़ादा रड़ता कैनेडियन इंवस्टीगेशन नहीं बड़ता लागती हैं बादे बिच यस सुफ़ते कई कमीशन कमेटी बनियां जस्टिस जॉन मेजर कमीशन अफ इंक्वाइरी बनेया जिस विच कि ये स्थापत होया कि बबबर खालसा इंटरनेशनल वल्लों ही एक कुमांटरी पदर उते सुनेहा पे जन्दे मकसर दे नाल एक बाउमिंग्स जड़ियां सी प्लैंट कितियां गियां सी एक बाउमिंग हो क्रिमिनल कॉंस्पिरेसी रही ते एक में जड़ा कॉंस्पिरेटर सी ओसी रिपुदमन सिंग मलिक जिस्दी की हून तो कुछ कैंटे पहला कैनेडा दे सरी देविच गोलियां मार के हत्या किती गई है 1985 दी एस कनिश्क हाथ से तो बाद कई साल तक असल अपरादियां दा ते कॉंस्पिरेटर्स दा पता नहीं लगा लेकिन 1988 तो बाद इक किक करके सार दे सारे जड़े साजश काड़े सी या साजश करता सी जोकि बाद दे बिच दालता वलनों दोश मुक किते गए उना दे बा अला बाद एना नू फड़े आ गया एक तीसरा जड़ा शक्स एना देनाल इस साजश दे विच हलाकि साजश दा जड़ा में मास्टर माइंड सी ओता तलविंदर परमार यानि कि तलविंदर बबबर सी ते उस देनाल कई होर अजे है अंसर सन जो की अलग अलग थामा तो ब उसने बागडी ते रियात देनाल मिलके इस पूरी दी पूरी साजश दी लोजिस्टिकल जड़ी इमदाद सी ओकिती एही कारण सी की 1988 दे विच इंदर जीत रियात नू इंगलन तो गिरफतार किता जानदा है ते उस तो थोड़े ही साला बाद बागडी अते रिपुदमन मलिक दोमा नों एरेस्ट कार ला जानदा है ते एना केसां दे विच चार्ज कारता जानदा है कैनेडा दी तरती उत्ते एह एक बहुत बड़ी वार्दा ते अपराद एक साजश सी जिस विच की कैनेडियन इंटेलिजेंस एजंसियां ते रॉयल कैनेडियन मौट पुलिस एक बड़ा बड़ा कोडिनेशन दा लाग सी कमी सी जिस कारण की एह अपरादिक वार्दात होई लेकिन एस तो बाद ओत्थों दे करसाले इंडो केंडियन टाइम्स वलनों कई खुलासे किते गए जिना विच अजैब सिंग बागडी वलनों एक होर इंगलेंड बेस जर्न लिस्ट तरसेम सिंग पूरेबाल जो की देश परदेश टाइम्स दे संपादक सन उना ने सामने कीता गया इंक्षाफ की इना बमा नू प्लैंट करन दे विच इना दी पूमी का है यानि कि सब दी बागडी दी रियादी ते रिपुदमन मलिक दी ए बड़ी वड़ी खुल ये लोकां दे खिलाफ केनेडा दी अदालत दे विच मुकदमा चले आ अबरादक साजिश दे विच शम्हूलियत दी गालबात दसेगा ओ गवाही होएगी ओ विटनस दी स्टेट्मेंट होएगी लेकिन अखिरी मौके दे उत्ते 2005 दे विच इंदरजीत रियाद एस गवाही नू देन तो पिछे हट गया मुकर गया जिस तो बाद की ओस दे खिल इंदरजीत रियाद ओस दी इनकंसिस्टेंट सी कारके अदालत ने दोशमुक्त कारता एना नू बरी कारता गया एर इंडिया ट्रायल दे विच रिपुदमन मलिक अते अजायब सिंग बागडी ता दोशमुक्त होगे लेकिन इंदरजीत सिंग रियाद दे खिलाब 2009 दे विच परजुरी प्रोसीडिंग्स यानि की अदालत दे विच अपनी गवाही तो हॉस्टाइल होंदा मुकदमा च साला दे विच तकरीबन 25 जे है साल सन जेस दोरान रिपुदमन मलिक ते बागडी वर गे लोग पारत नहीं सी आ सकते एक वड़ा कारण सी क्योंकि बबबर खाल सादे नाल एना दे लिंक एर इंडिया बामिंग्स दे विच एना दे ना इना दी शम्हूलियत ते अदालत द ब्लैक लिस्टा दे विच पाए होई सन ब्लैक लिस्टा नो आज तो कुछ साल पहला ही स्क्रैप करता गया ते बहुत से अजे है ना सन जीना नो इना ब्लैक लिस्टा विचो करता गया हुन तकरीबन 25 साल तक पारत ना आसरकन वाले रिपुदमन मलिक जदों 2019 दे विच प मन्त गोयल उना दी मदद दे नाल मिल दी है एस चीज दा खुलासा खुद एक टेलिविजन इंट्रिव्यू दे विच रिपुदमन मलिक होना दे परा ने कहा दस्या कि नरिंदर मोदी अते रौ दे मुखी समन्त गोयल दी ही मेरबानी सदका ओ पारत वापस पर्त सके ने ए इस तो कुछ साल बाद यानि कि एसे साल 2000 बाई दे विच जनवरी दे महीने दे विच इक ओफिशल बयान जड़ा है ओ सतनाम तरस दे उते जारी हुंदा है रिपुदमन मलिक दा एस बयान दे विच पारत दे परदान मंतरी नरिंदर मोदी दिया उना तमाम कोशिशां जिस आग दियां दियू मनाओन तो लेकि चिरे साहब जादे है गेने उना दे शहीदी दिहाडे नू वीर बाल देवस दे रूपिच मनाओन तक इस सारे दे सारे उपराल ले आ दी शलागा एक परदान मंतरी नू लिखी चिठी दे विच रिपुदमन मलिक इसे साल जनवरी दे अपनी इसे चिठी दे विच इक पासे जिठी रिपुदमन मलिक देश दे परदान मंतरी नरेंदर मोधी दे पारस सरकार दे उपराल ले आ दियां तारीफां कार रहे हुं देने दूसरे पासे ओ खालिस्तानी या फिर वक्ष वादी अंसरा नू भी ताड रहे हुं देने ओना बन नो अपील कितनी जान दी है कि अजे है अप लोग का नो पठकाउन वाले जड़ा प्रॉपेगंडा है भारत विरोधी प्रॉपेगंडा है उस तो बचया जावे ते एस तरीके दे अंसरा दी गल्ला बाता नो ना सुने जाए एक अजे हा क्रिटिकल फैक्टर हुं दी है जो कि एस वक्ट कैनेडा ते अमेरिका दी तरती उत्ते सरगरम ने यानि कि एक टोटल रोल रिवर्सल रिपुदमन मलिक दा वेकर नो मिलया उना दी नेड़ता पारत सरकार ते पारत दी एजंसी रौ दे नाल एक अजे हा विवाद दा विशा सी जो कि हमेशा तो ही बहुत से उना दे जेने डिट्रैक्टर्स रहे होंगे उना नो रड़क दा रहा होएगा लेकिन एओ समासी जदो कि कैनेडा दे समाज दे वेच रिपुदमन मलिक दा एक बहुत बड़ा ना सी हाल ही दे कुछ महीने दे भी चिक होर बड़ा बड़ा विवाद जिस दे नाल रिपुदमन मलिक दो जोड़के वेख्या गया ओसी श्री गुरु गरंद साहब जी अन अधिकरत जड़ियां बीडा है गिया ने याउना दी जड़ी कौपीज है गिया ने उननू छापणना काम अनाथोराइजड पाब्लिकेशन ओफ श्री गुरु गरंद साहब दाई कजेहा विशासी जिसनू की अकाल तक्त ने भी बहुती गंबीरता दे नालिया एस दीक इंक्वारी होई एस दीक इंवेस्टिगेशन कमेटी इसली बनी जिसने की तमाम लोग जिस विच की थमिंदर सिंग तो लेके रिपुदमन सिंग मलिक दे जडे प्रा हैगे ने जो की कैनेडा बेस्ट हैगे ने उनना तो भी सवाल जबाब किते गे ये मन्या जान्दा सी की रिपुदमन मलिक ते उसदे प्रा ने मिलके एक अजे ही प्रिंटिंग प्रेस केनड़ा दे विछी लाते सी जित्थे की श्री गुरु गरंज साब जी दी छपाई ते उसदा प्रकाशन हो रहा सी जो की अकाल तक सहाब दे अपने हुकम नामया दे मत नाबक अन अधिकरत सी लेट 90 तो बाद श्री गुरु गरंज साहब जी दी पाब्लिकेशन दी जिम्मेवारी या उसदा जड़ा हक सी ओ एसजी पी सी या उसदी प्रिंटिंग प्रेसिस ताखी रिस्ट्रिक्ट करन दा हुकम नामा जड़ा सी जारी किता गया सी लेकिन इस तो और जड़ियां तरूटियां वेखनु मिलियां जिस तो बात की हो हला होया आखिर दे विच ए समझा गया कि विदेशा तो श्री गुरु गरंज साहब जी दी जिनी कौपीज है गया ने उनादे जड़े सरूप है गये ने ओ गलत तरीके नाल चापे जा रहे ने ए छप पाई करण वाले जड़े अधारेसन उना विचो एक रिपुदबन मलिक थे उना दे प्रावलनों संचालत एक पुब्लिकेशन हाउसी एक प्रिंटिंग प्रेसी इस तो इलावा चाइना तो भी इस तरीके नाल च्री गुरु गरंज साहब जी दी छपाई कराई जान दी सी कई जड़ियां बेनिजबियां पाईयां गईयां उस दे उते एक डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन या इंक्वारी जड़ी रिपोर्ट है ओ सब कमिटी ने कुछ दिन पहला ही सब्मिट भी किती है वीते तकरीबन चार दहाक्यां दे अपने एक काफी टर्बिलेंट इतिहास दे विच रिपोर्टमन मलिक कई विवादा दे विच रहे कई दुनिया दे सब तो बड़े बड़े हाथसे तरासदियां या दैशतगर्दी हमलें दे सेंटर दे विच रहे ओस दा एक मेन किरदा करेक्टर रहे मेने क्यूज रहे अदालता वननों बरी कारते गए गवाहा दी काट दे कारण गवाहा दे मुकरन दे कारण उननों अदालता ने दोश्मुत किता लेकिन इस दे बाद जिते उननने बहुत काम्याबी के निड़ा दे समाज दे विच हासल किती समाजिक पक्ष या फिर जे अपां कहिए आर्थक पक्षों जिवें कि मैं एक बहुत वड़े लंबे चोड़े एंपायर दी काल कार रहे हैं एक मल्टी मिलियन बिजनस जड़ा एक एंपायर सी उसनों भी काफी हद तक रिपुदमन मलिक कंट्रोल कर दे सन दस्या जान दा कि ओना दे जड़े संबंध सन उसे काल तक साहब ते जथेदार साब SGPC दे जड़े वड़े ओदेदार है गेने ते पारत सरकार इना सामना नाल चंगे संबंध सन देस्पाइट दा फैक्ट कि ओ इस एर इंडिया बॉमिंग्स दे एक मेन एक्क्यूस वजों कई साल ओस ट्रायल नूँ फेस कर चुके सन ते पिछले कुछ दिना दे बिच ओना दी जड़िया लीनिंग्स रहियां एक बड़ा कारण मन्या जा सकता है हलाकि एक केना प्रेमेचोर होएगा क्योंकि एक टार्ःटेट किल है टार्ःटेट हिट है ठीक ओसे तरीक के नाल जिमेलिया टार्ःटेट किलिंग्स पारत दे बिच होनदी है रहियाने केनेडा दी तर्थी उत्ते बहुती लंबे समय देवाद इस तरीके दी एक targeted killing वेखंदे विच मिली है जिस विच की एड़े वड़े लेवल दे शक्स नू टार्गेट किता गया है ते उस नू मार मुकाया गया है इस मामले दी investigation इस वक्ट चाल दी पई है जाता कि investigation मुकमल नहीं हो जान दी ताथ तक सिर्फ अंदाजे या फिर अनुमान लाए जा सकतेने लेकिन सपश्टा दे नाले नहीं कहा जा सकता कि केड़े अंसर ने एक काम कीता हो सकता है एदे पिछे ओ विचारता रादे लोग भी हो सकतेने जीना नू रिपुदमन मलिक दा पारत पक्खी या फिर नरेंदर मोदी दे प्रती जड़ा एक soft stand सी ओ खटक रहा होए श्री गुरुगन साब जी दी बेद भी या फिर अन अधिकरित जड़ी सरूपानी जड़ी छपाई दा काम सी ओ एक वखरा इशू है ओ सुते एड़ा तिखा प्रतिकरम या रियक्शन पॉसिबल नजर नहीं आ रहा लेकिन किसी भी संभावना नू इस वक्त रूल आउट नहीं किता जाना चाहिदा रिपू दबन सिंग मलिक दी मौत देविच एक मिक्स्ट किसंदा रियक्शन वेखन विच मिल रहा है ते मिलेगा क्योंकि बहुत वड़ा तबका है खास करके ओ तेंसो उनती जियां दे परिवारां दा जिना नू इनसाफ इना सैंती साला देवि एक कोजा मजाख हुंदा हुए अपनी अक्खा दे सामने वेख्या जिस तहाद की रिपू दमन सिंग मलिक आते अजायव सिंग बागडी सिर्फ एस वास्ते बच गए क्योंकि इंदर जीत रियात ने उना दे खिलाफ जड़ी गवाही देनी सी जोकि ओस वो लोग कमिट्ट दे विच इंसाफ ना हों दी गोहार कर रहे सान उना दे लिए रिपुदमन मलिक दी मौत दा एक वखरा मतलब है लेकिन जे दूसरे पास से अपा इस दियां कुछ हो डाइमेंशन से समझन दी कोशिश करिए केनेड़ा दे समाज लिए एक बहुती मंदपागी एक खबर है उते बहुत से लोग जो की रिपुदमन मलिक देना जुड़े रहे हो सकते ने गुर्दवारे या फिर ओ लोग जो की खालसा चैरिटेबल ऑगनाजेशन जो रन कर रहे सन स्कूल रन कर रहे सन क्रेडिट यूनियन या फिर एक बिजनस एंपाइर ओ सारे दे सारे लोग उनन जो की शायद हुन केनिड़ा दे लोकां ते ओ थोधी एस्टेबलिश्मेंट भी महसूस कार रहे होगी तो एस मामले दे भी परताल गहराई दे विच जाके होनी चाहे दी है इस देनाली रिपुदमन सिंग मलिक दी मौद दा मायना पारत सरकार या फिर ओस्टियां ओ एजनसियां जो की विदेश्यां दे विच बैठे रेडिकल एलिमेंट्स नू नू निट्रलाइज करन दे पक्खों या फिर ओस सेंटिमेंट नू एड्रेस करन दे पक्खों सिक स समाज तक पहुंच करना चारी है उना दे डायस्पोरा दे विच अपने कुछ लोकना दे जरीए ब्रिजिस बनाना चारी है और आपता कायम करना चारी है जिस कारण की कुड़तन जेड़ी है पारती सिस्टम ते सरकार दे खिलाफ ओ काड़ सके यहीं दरेंदर मोदी ते उन लोग एक बड़ी बड़ी कड़ी ते बहुत सहाई हिस्सा सावत हो सकते सते हो भी रहे सां जिस तरीकी दी चिठी ओनाने दरेंदर मोदी नूं तो कुछ दिन पहला लिखी सी सो रिपुदमन सिंग मलिक दी मौत पारत सरकार या फिर एथो दी जड़ी साड़ी में सियासी पार्टी बीजेपी है या फिर साड़े एथो दे ओ अधारे है किने जो की केनेडा दे बिच रेडिकल एलिमेंट्स दे मुकाबले दे बिच कुछ होर ताक्ता नूं मजबूत क करना चांदे ने ते जे ओ लोग उना दे अपने समाज दे बिच्चों ही आउंदे होन उना वर गीता कोई रीस ही नहीं हो सकती जो लोग एस चीज़ी कोशिशां दे बिच पिछले कई साला तो लगे होए सन उना लही वी दी पुदमन सिंग मलिक दी मौत एक बहुत वड़ जे गोली बारी जांदी है किनेडा दे बिचोंना नूं मारता जांदा है ते तरसेम सिंग पूरेबाल भालनी ता उस तो पहला 1946 दे बिच निशांना बनाता जांदा है targeted killing होना दिकारती जान दी है चांदे बाद 3 जेडी targeted killings है और पुदमन मलिक दी कुछ के इंटे पहला ह होई है सो आणवाले दिना दे विच जो भी इन्वेस्टिगेशन होन गिया इस दिया होर डिमेंशन जो उबर के सामने आउन गिया जड़े प्रतिकरम आ रहे है गे ने उना दे बेस होते कुछ होर रिपोर्ट्स भी त्यार करांगे जानदे जानदे मैं तोनों एदास दमावी कनिश्क हवाई हाथ से एर इंडिया 1-2 फ्लाइट जेडिसी उस दी बॉमिंग्स नरीटा एरपोर्ट तलविंदर परमार अते तारा सिंग हेर अते तरसेम सिंग पूरेवाल दिया हात्यामा एननल जुड़ी एक अलग लड़ी सी चार पार्ट दिये लड़ी जिसनों की आज तो ठीक सत महीने पहला में बनाया सी बहुत से लोका ने मैंने ट्वीटर ते पुछा है कि रिपुदर्वन वाले कौन सन एक पूरदा पूरा जड़ा हाथ सा तरासदी उनिस सो पचासी तै केस्ट कारते ने तुसी उननों रैफर कार सकते हो आज दी रिपोर्ट आथ हूं था किसी रिपुदमन मलिक दी मौत एक बहुत वड़ी कटना है बहुत वड़ी खबर है ते आन वाले दिना दे विच इस दा प्रतिकर्म है ना सिर्फ कैनेड़ा या पंजाब दे विच बलक किसो मच